हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं motorbyte, एक और ओनरशिप रिव्यू। और फ्रेम में आप गाड़ी देख रहे हैं TATA की हैरियर। ये हैरियर है 2019 मॉडल डार्क एडिशन और इस हैरियर के साथ जुड़ी हैं बहुत सी ऐसी स्टोरीज जो आप जानना चाहेंगे और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि इस हैरियर पे ट्रैवल कर चुके हैं गुरदीप सिंह जी जो ओनर है इस कार के। Welcome to channel Gurdeep Singh ji.
Thank you thank you sir thank you
और uh, इनके साथ इनके बेटे हैं। आपका क्या नाम है बेटा? हरसिमर। तो सबसे पहले गुरदीप सिंह जी, आ, मैंने जैसे बताया 2019 मॉडल है और उस टाइम पे जो हैरियर आती थी वो 140 पीएस के साथ आती थी।
जी। वन फोर्टी पी एस बिल्कुल।
तो क्या क्या चीज़ें हैं जो अब की हैरियर से मिसिंग है इस कार?
सर इसके अंदर में मेजरली दो चीज़ों का इम्पैक्ट था।
हम्म।
एक तो इंजन का हो गया और I don't know उस टाइम TATA ने 140 पी एस किया क्यों, क्योंकि सेम इंजन ऑलरेडी इससे पहले कंपास में आ चुका था और हेक्टर भी similarly at the same time दो चार महीने के गैप में ही लॉन्च हुई थी इन 2019 और उसमें भी ऑलरेडी 170 पी एस से ही शुरू हुआ था।
जीप कंपास में। हम्म। हम्म।
तो when engine was capable तो मुझे ये समझ में नहीं आया, कुछ भी कि शायद हैवी वेट है तो एवरेज थोड़ा अच्छा निकालना चाह रही हो कंपनी, माइलेज निकालना चाह रही हो कि ठीक है पावर इतनी 170 पी एस मुझे नहीं लगता कोई यूज़ कर पाएगा कभी भी।
माइलेज निकालने के लिए ज़रूरत है।
जब सिटी ड्राइव हो या इवन आप हाईवे पे भी चाह रहे हो तो फुल पावर नहीं यूज़ होती है। तो कंपनी ने सोचा होगा ठीक है साथ साथ में एक माइलेज भी मिलना चाहिए कि किधर ना किधर गाड़ी का वेट ज़्यादा है, हेक्टर से भी इवन हैवी है तो वो कॉम्पनसेट हो जाए।
हम्म।
बट फिर what I understood कि TATA हैज़ हर्ड कि यार नहीं लोग are not satisfied with 140, तो maybe in the next version. और
या उनको कंपटीशन में आगे, जैसे अब एक्स यू वी 700 भी आ गई थी तो कंपटीशन में बने रहने के लिए
बने रहने के लिए पावर चाहिए था। सारा गेम अब पावर का हो रहा था और टॉर्क का हो रहा था, ये ज़्यादा पावरफुल है वो ज़्यादा पावरफुल है, टॉर्क है। फिर धीरे धीरे फीचर्स के ऊपर में at the later stage story बननी शुरू हुई। फिर तो एक तो पावर का कंसर्न था जो इसके अंदर में मिसिंग था from the next generation of it, और दूसरा इसका ऑटोमेटिक इसमें नहीं आता था। रूफ सनरूफ का मुझे इतना उस टाइम पे नहीं था, but automatic which was I think in city drive was needed at that moment. और मैं देख भी रहा था कि डीजल में अच्छा मिले तो वो इसमें अवेलेबल ही नहीं था। तो बट मुझे इवन uh, जब मैंने मैनुअल भी इसका टेस्ट ड्राइव किया in comparison to other vehicles, तो मैनुअल मुझे मुझे इसका काफ़ी स्मूथ लगा।
हम्म। उस टाइम अगर ऑटोमेटिक का ऑप्शन रहता तो आप कंसिडर करते।
रहता तो I would have preferred automatic.
ठीक है। तो गुरदीप जी एक चीज़ और ये बताइए कि जब आप इस कार को लेने से पहले आप कौन सी कार चला रहे थे?
सर इससे एक्चुअली ये मेरी थर्ड TATA कार है।
अच्छा।
इससे पहले भी मेरे पास टाटा मांजा थी पेट्रोल में, वो भी मैंने दस साल रखी है।
अच्छा।
और वो भी कोई दस साल में कह नहीं सकता था कि वो दस साल पुरानी गाड़ी है।
हम्म।
इट वॉज लाइक ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन साल पुरानी रही हो। बिकॉज गाड़ी मैं कोशिश करता हूँ जितना मेंटेन करके रखे, जितना आप मेंटेन करके रखोगे गाड़ी आपको कभी धोखा नहीं देगी।
मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको रोको रोकूंगा। आप गाड़ी को जिस जो इस टाइम स्क्रीन पे देख रहे हैं, पूरा हमने शॉट आपको दिखाया है, 2019 वेरिएंट है ये और आपको कहीं से लगेगा नहीं। फर्स्टली जब मैंने इस कार को अभी देखा फर्स्ट टाइम तो मुझे लगा कि ये 2022 मॉडल है जो लेटेस्ट है, जबकि सर ने बताया कि ये 2019 मॉडल है। तो बहुत अच्छे से आपने मेंटेन रखी हुई।
थैंक यू सर. वही एक्चुअली मेरी आदत है ये, इस गाड़ी को लेकर के नहीं, इससे पहले भी जो मेरे पास गाड़ी रही है, भले ही वो गाड़ी साफ़ करने वाला है, मेंटेन करने वाला है, बट जब तक मैं खुद एक बार हाथ नहीं मारूंगा वो तसल्ली नहीं मिलती। तो I need to check oil level क्या है, पानी वॉश का क्या है, विंड स्क्रीन के लिए आपको पानी चाहिए whenever you need, you are in that area.
मतलब कोई चीज़ मिसिंग नहीं होना चाहिए, coolant level, brake oil level, everything. और उसके बाद luckily God willingly also like जितने टाइम पंद्रह बीस साल से मैं गाड़ी चला रहा हूँ, मुझे कभी भी किसी गाड़ी ने धोखा नहीं दी है, लाइक कि रास्ते में कहीं फंस गया हूँ या खड़ा हो गया हूँ। इनफैक्ट एक साल जब इसका हुआ था तो वी सेलिब्रेटेड द बर्थडे.
अच्छा अच्छा। तो वो फोटोग्राफ आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, सर ने मुझे भेजी है, तो वो अभी आप
हाँ वो जो Twitter जी, इवन मैं अभी ट्विटेड it on Twitter, तो एट that time इसके जो अपना हेड थे फॉर द डिज़ाइन, उन्होंने भी इसको अप्रिशिएट किया था and now he is he is the one who is behind the designing of XUV 700 in Mahindra now.
ट्वीट किया था। अच्छा अच्छा।
So Harrier was the design of him.
तो आप गुरदीप जी के पास इस कार से रिलेटेड और बहुत सी स्टोरीज हैं, क्योंकि ये इस कार को लेकर के स्पीति तक जा चुके हैं, तो बहुत सी ऐसी कहानी है जो हम इस वीडियो में जानेंगे।
Ji
एक काम करते हैं गुरदीप जी, आप गाड़ी में चलते हैं, ड्राइव करते हैं, साथ में आपकी स्टोरीज भी सुनेंगे।
sure sure sir.
आइए सर। हमने अपने चैनल पे ऑलरेडी कई बार जो है Tata Harrier को रिव्यू किया है, और ये जो है ये फर्स्ट टाइम हम रिव्यू कर रहे हैं one one forty P S वाली।
जी जी
तो डिफरेंस हमें यहाँ पे लगेगा वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। हाँ जी गुरदीप जी, आप, आप अपनी स्टोरी से बताइए कि कहाँ कहाँ तक सर इसको लेके जा चुके हैं अभी तक।
सर, ये हमारा एक ग्रुप है दी हंक यूनिफाइड ग्रुप। इसका नाम पहले actually Tata Harrier unified group था, फिर इसको रजिस्टर्ड कराया गया दी हंक यूनिफाइड ग्रुप के नाम से।
ठीक है जी,
और हमारा करीब तीन हज़ार से ऊपर मेंबर्स हैं ऑल अक्रॉस इंडिया, और जो जुड़े हैं हमारे इस ग्रुप के साथ।
ओके।
And then we have divided it into different chapters also.
हम्म।
तो चैप्टर वाइज भी हमारी ड्राइव चलती रहती हैं, जैसे ब्रेकफास्ट ड्राइव हो गया या you know meetup drive हो गया, या जैसे अब recent drive was on twenty six Jan for the Republic Day. तो ये तो लोकल ड्राइव हमारी चलती रहती हैं चैप्टर्स के।
तो ये सिर्फ हैरियर का ग्रुप है या आपका ओवरऑल?
अभी तक हैरियर का था सर, बट रिसेंटली अब हमने इसमें सफारी को भी इंक्लूड किया है because it is the same thing almost Tata cars में से।
अच्छा, तो सिर्फ टाटा कार्स में से। ठीक है।
And even Hexa is also now a part of it.
अच्छा,
तो जब से इसको दी हंक कर दिया गया तो we have tried to take the SUVs of Tata in the group.
Involve everybody.
और so basically it's kind of a brotherhood.
हम्म।
और आपको and then the trips that we have done with that, जो मेजर ट्रिप्स किया है that is Jaisalmer Longewala दो बार ट्रिप हो चुका है ऑलरेडी।
ओके।
एंड uh, उसके बाद में लद्दाख हुआ है, स्पीति हुआ है, दिल्ली टू गोवा हुआ है। And the recent trip that we did it was in August on Independence Day in Ladakh, sorry in Spiti.
अच्छा,
And Ladakh was just an year before that.
तो कितनी गाड़ियाँ एक साथ गई थी और कहाँ कहाँ से आई थी कार?
अभी सर स्पीति में it was something like thirty plus vehicles with uh, 120 plus family members all across, and the vehicle, the car that came from was even from the uh, southernmost regions, uh, Chennai.
अच्छा, इतनी दूर से?
Yeah, इतनी दूर से चेन्नई, बैंगलोर, हैदराबाद, पुणे, मुंबई, गुजरात, इन सबसे the vehicles came and our center meeting point was Karnal, the flag off point was Karnal.
अच्छा,
And in fact uh, Tata Motors has also supported us in this drive with their uh, you know support vehicle throughout they deployed. और प्लस uh, करनाल में ही टाटा मोटर्स के शोरूम से we started up, so they arranged all the flag off ceremony. Even the local minister from Haryana, he came up for the flag uh, off, and it was covered in Karnal TV. So it was a good event, and Spiti was like one of its kind of uh, you know uh, experience. वहाँ पे आपको हर तरीके का experience, like it's not like the plain roads और just dusty roads, very tough terrains. Even when you reach 14,000 altitudes, oxygen का लेवल आपका बहुत कम हो जाता है, which not only impacts you but also the uh, vehicles, uh, you know, pick up and performance. And when you have to go steep, you have to go down. There are no roads, सब धूल मिट्टी and you know, uh, dust, mud in which you have to drive. So ideally लोगों को लगता है कि वहाँ पे सिर्फ फोर बाय फोर ले जाना ही बेटर होता है, because there are chances कि आप स्ट्रक हो जाओगे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
But out of the thirty Harriers that we were all together, कोई भी गाड़ी स्ट्रक नहीं हुई वहाँ पे। एक सफारी टायर पंचर ज़रूर हुआ था, which is normal because terrain is so tough कि आप ज़रा सा इधर उधर होने पे कुछ भी रीज़न से you know you can get that puncture.
हम्म, दिक्कत हो सकती है।
And then thanks to the Tata support vehicle, उन्होंने इमीडिएटली नो टाइम सपोर्ट करके उसको स्पेयर व्हील से चेंज करा दिया था।
ठीक है। तो गुरदीप जी, एक चीज़ जो मैं जानना चाह रहा हूँ यहाँ पर, I am sure कि और भी हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे कि अब ये हमने बताया कि टाटा हैरियर का ये वो वाला वर्जन है जिसमें 140 पीएस के साथ आते थे।
जी,
The reason why I am saying this again because एक माइंड में डाउट रहता है, आपने जैसे बोला कि लोगों का एक तरफ से सिर्फ दिमाग में रहता है कि फोर बाय फोर व्हीकल्स ही जा सकते हैं, दूसरा कि अगर हैरियर जाएगी तो उसमें फिर वो वाली जानी चाहिए जो 170 पीएस के साथ आती है या जो सफारी आ रही है अभी।
राइट राइट
क्या 140 पीएस के साथ आपको किसी तरह की कोई दिक्कत आई वहाँ?
सर, इवन मैं ये कहता हूँ कि 140 PS was far better in comparison to 170, not because of 170,
okay. DPF issues वगैरह के इसकी वजह से?
right, DPF की वजह से, because BS six में ना अभी डीपीएफ जो आया है, सो डीपीएफ का चोकिंग का कंसर्न ज़्यादा रहता है in comparison to the B S four, because DPF का कोई इशू ही नहीं है।
जी। हाँ। और दूसरी चीज़ के डीपीएफ आई थिंक हर 1500-2000 किलोमीटर पे आपको डलवाना पड़ता है।
आपको वो जो डी वो डीएफ जो डलता है इसमें एड ब्लू करके कहते हैं, वो करीब इनको 5000 किलोमीटर से 10000 के बीच में डलता है वो।
एड ब्लू, हाँ। और वो जब आप टेरेन पे हैं तो मेरे ख्याल से उसका
टेरेन पे तो वो आपको ज़्यादा कंज्यूम होगा।
हाँ।
प्लस आपको जब डीपीएफ होता है, बिकॉज वहाँ मैंने जैसे बताया डस्टी एनवायरनमेंट है, जितना आपका डस्टी होगा लाइक लद्दाख और स्पीति रीजन, वो आपका जो डीपीएफ है वो ज़्यादा चोक होगा एंड योर कार में यू नो स्टॉल, आपको लगेगा कि आप पैडल दे रहे हो पर आरपीएम नहीं उठेंगे गाड़ी में, बिकॉज वो चोक हो गया।
अच्छा।
और उसका फिर सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है कि there is no manual intervention कि आप उसके थ्रू उसको क्लीन कर दो।
राइट।
आपको through the you know laptop and system ही आपको उसको क्रॉलेज करके क्लियर करना पड़ेगा।
Machinery Okay.
So this is where B S four guys were really very happy and they were like king at that moment. But 170 PS का पावर जो मुझे लगता है वो आपको इनिशियल जो पिक देना होता है ना, वहाँ पे ही अच्छा प्ले करता है in addition to the torque.
हम्म।
Torque तो सेम ही है, तो आपको जब एक पावर का थोड़ा सा रिक्वायरमेंट आता है वहाँ पे लगता है, बट ये भी थोड़ा सा ट्यून हुआ हुआ है इंजन बिफोर our Spiti trip.
टॉर्क सेम है। अच्छा। अच्छा, ट्यून करवाया हुआ है आपने।
हाँ, that was done by Tata. मुझे नहीं पता उन्होंने क्या ट्यून किया, बट व्हाट आई फेल्ट कि थोड़ा इसका आरपीएम इंप्रूव हुआ था उस ट्यूनिंग के बाद में, सो that कि गाड़ी को टफ टेरेन्स पे इवन स्टीप हाइट्स पे चढ़ने में भी इशू ना
अच्छा। अच्छा। सो लो आरपीएम पे आपको जल्दी जो है वो आप इसका वो टर्बो हिट कर जाता है।
टर्बो हिट कर जाता है। तो अगर आप, आप ड्राइव भी करोगे तो आपको पता लगेगा, even if in eco mode you will see, आपने दूसरे हैरियर पे ट्राई किया होगा, इसके और इसके इको में भी आपको फर्क मिलेगा।
फ़र्क है, फ़र्क। क्योंकि क्या होता है कि उसका जो इको मोड है, जहाँ मैं अपने पुराने वीडियो में भी एक बार बता चुका हूँ कि इको मोड में ऐसा लगता है कि हैरियर को बिल्कुल जैसे ना दबा दिया गया है, घोट दिया गया है वो, और सिटी मोड में ही वो जो है वो एक्चुअल ठीक ठाक चल पाती है, जो आपको लगेगा कि अभी कंफर्टेबल है।
दबा दिया गया, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात, ठीक चलता है, राइट राइट
स्पोर्ट्स मोड में नो डाउट वो बहुत अच्छा परफॉर्म करती है, बट इको मोड मैंने ना मैंने जब ट्राई किया तो मुझे लगा कि इस पे तो ये चलाने लायक ही नहीं लग रही है, जबकि आपके एक अभी राइट नाउ कौन से मोड पे है?
राइट, बिल्कुल।
अभी सिटी मोड पे है।
ये अभी सिटी मोड पे है। अगर आप इसको इको पे चलाएंगे, इको बेसिकली मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ खुद भी
हम्म अब हम लोग इको मोड पे इसको ड्राइव जो है वो कर दिया है,
जी,
और डेफिनेटली इसमें मुझे थोड़ा सा इंप्रूवमेंट है, वो वाला सीन नहीं है जैसे मैंने जो अभी अपनी स्टेटमेंट दी कि वो बिल्कुल ही घोट दिया जाता है, वैसा नहीं है।
राइट। और इवन इको मैं ज़्यादातर कहाँ यूज़ करता हूँ, बिकॉज वैसे मेरा बहुत कम यूसेज है, बट जैसे आप दिल्ली ट्रैफिक में ऑफिस जाना है या बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक है, तो इको में क्या होता है ना, इंजन एग्रेसिव नहीं रहता है, तो आपको फर्स्ट से सेकंड गियर में ट्रांजिशन में झटका आता है ना कई बार because of the high power, वो आपको फील नहीं होगा, तो गाड़ी भी रिलैक्स रहती है, हीटिंग कम रहती है गाड़ी की, बिकॉज ये समर्स में बहुत कम आता है, और माइलेज में तो डेफिनेटली फ़र्क आएगा ही।
बम्पर टू बम्पर चल रहा है। हाँ, रिलैक्स और माइलेज में भी फर्क पड़ता होगा।
और प्लस आपका या आप हाईवे पे क्रूज़ कर रहे हैं, आपने क्रूज़ लगा दिया, क्रूज़ लगाने के बाद इसको इको मोड में कर दीजिए and you will have even twenty plus of the mileage. तो
सो राइट नाउ जैसे मैं अभी गुरदीप जी देख पा रहा हूँ, अभी राइट अभी भी अठारह की एवरेज दिखा रहा है, सेवनटीन पॉइंट एट दिखा रहा है।
राइट, अगर आप इसके किलोमीटर भी देखेंगे तो इसे समथिंग लाइक 65 64 किलोमीटर्स, और ये सिटी ड्राइव है, तो हाईवे में you can expect even two three kilometres more than that
तो अब अगर आप जैसे बता रहे हैं कि क्रूज करके अगर इसको इको मोड में डाल दें तो ये आराम से ट्वेंटी ट्वेंटी टू के आसपास चली जाएगी।
easily easily. मैंने 25 तक का एवरेज निकाला हुआ है।
आपने जो अपने प्रीवियस वीडियोस भी किए हैं उसमें आपने देखा होगा लास्ट वीडियो हमने सफारी का किया था, तो सफारी के वीडियो उनके पास भी तीन सफारीज थी, तो he was the third Safari owner.
ओके okay very good. ये सर एक लेगेसी लेगेसी हो जाती है।
हाँ, तो आपका अभी तक का एक्सपीरियंस कैसे रहा है?
जो मेरा भी एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा सर, मेरे लिए भी ये थर्ड टाटा कार है। इससे पहले मैं मांजा चला रहा था, वो पेट्रोल में थी।
जी।
तो for me that was the main thing कि एक तो इंजन साइलेंट था, परफॉर्मेंस अच्छी आ रही गाड़ी थी, और TATA से मुझे कभी मुझे ऐसा लगा नहीं कि प्रॉब्लम है, सर्विस उसके टाइम पे मैं करवाता रहा और अच्छा रिस्पॉन्स करा गाड़ी ना आज तक। और सर्विस सेंटर्स पे भी मुझे कोई ऐसा इशू नहीं हुआ। मुझे जब मन करता था मैं गाड़ी मेरी सर्विस हो रही होती थी, मैं चला जाता था वर्कशॉप पे देखने के लिए। नो बडी डिनाइड, क्योंकि बड़े वर्कशॉप्स में मैंने देखा कि लोग आपको जाने नहीं देते हैं। You will be sitting in in the lounge, या आप घर पे जाइए, एक होगा छोड़ दी जाएगी गाड़ी।
हाँ, वेटिंग एरिया।
But here you are allowed कि आप जाइए, आप देखिए, आपको फिर भी कुछ कमी लगती है आप उसको सजेस्ट कीजिए, वो और अंदर से डिटेल में देखेगा।
तो TATA ने जो है वो अब धमाल मचा रखा है अभी these days, जो आप देखें कि हाँ।
सर देखिए प्रोडक्ट में तो मचाया हुआ है, product is good no doubt, service में इंप्रूव कर रहे हैं। देखिए क्या होता था ना, एक होता है जैसे रोड साइड मैकेनिक, वो जब सर्विस करता है वो करता है, उसके बाद जो टूल्स अवेलेबल हैं उनसे।
बिल्कुल। उसके हिसाब से।
अभी जब टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो आपको सर्विस साइट्स में भी मशीन्स जो हैं आपकी और जो इक्विपमेंट्स हैं वो भी आपको एडवांस चाहिए। अभी उतने लेवल के एडवांस इक्विपमेंट्स नहीं आए थे एंड तो वो आप मैन पावर को भी दोष नहीं दे सकते उसके ऊपर, because they are doing whatever they have in hand as a tool.
बिल्कुल।
But अभी क्योंकि ये सब गाड़ियाँ आपकी सोफिस्टिकेटेड हो गई हैं, सब ECU बेस्ड हो गई हैं, एवरीथिंग इज कंप्यूटराइज, तो वो भी अब धीरे धीरे इंप्रूव हो रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
What I know कि रेगुलर उनकी भी ट्रेनिंग्स होती हैं फ्रॉम TATA, बट अब क्योंकि वो पुराने लोग हैं तो पुराने लोगों को अपग्रेड करने में टाइम लगता है।
हम्म।
आप नई जनरेशन को उठा करके डाल दोगे तो it will be a drastic change immediately. तो ये एक जो मुझे लगता है ना, क्योंकि धीरे धीरे इंप्रूव कर रहे हैं,
तो आपको लगता है कि अभी प्रोडक्ट्स वाइज तो कम, जो कंपनी जो है वो टेन और टेन काम कर रही है, सर्विस वाइज में अभी भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है।
सर्विस वाइज में अभी भी थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट लगेगा। रीज़न बीइंग ऐसा नहीं कि वो बहुत पोलाइट हैं, लोग काम करते हैं, सुनते हैं, एंड they want कि आप बार बार उनके पास जाएं, मत बार बार इन the sense जब भी आपका सर्विस का टाइम हो कि आप बार बार सेंटर्स ना चेंज करें, फॉलो अप करते हैं, how was your service experience, दो बार कॉल आता है अगर कोई आपकी इशू है, क्लीनिंग हुआ बट उसने कपड़ा ढंग से नहीं मारा after all after service, they send the person at your home कि नहीं सर हम घर पे आके करवाते हैं।
हम्म।
तो which is a good gesture, I mean वो भी एक लेवल को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं अपने लेवल पे। What I believe कि आप सेल पहले प्रोडक्ट की अपने सेल्स के दम पे कर सकते हो, अगली जो सेल होगी ना वो आपकी सर्विस के बेस पे होगी।
आप एक बार बेच लोगे लेकिन उसके बाद सर्विस के सो, अभी तक जो मैंने अभी ड्राइव किया है, गुरदीप जी अपनी स्टोरीज बता रहे थे और मैं एक्सपीरियंस कर रहा था, तो जो मैंने अभी तक एक्सपीरियंस किया है बहुत अच्छी स्मूथ चल रही है कार। एंड इनफैक्ट मुझे एक परसेंट भी ये फील नहीं हुआ है अभी तक कि इसमें, और वही वन फोर्टी वन सेवेंटी वाली स्टोरी, वो सिर्फ हम लोग हो सकता है कि हमारे माइंड में रहता है जब तक हम लोग उसको खुद से एक्सपीरियंस नहीं करते हैं।
राइट, माइंड बिल्कुल।
अभी एक्सपीरियंस करने के बाद मुझे एक परसेंट भी कहीं से नहीं लग रहा है कि मैं वो वाली कार चला रहा हूँ जिसमें वन फोर्टी पी एस है और वन सेवेंटी पी एस में कोई एक्स्ट्रा पावर थी जो मुझे यहाँ मिसिंग लग रही है।
राइट, बेसिक लग रही है।
ऐसा, ऐसा कोई भी एक परसेंट भी कुछ नहीं है। अच्छा, ये आफ्टर मार्केट लगवा रखा
ये आफ्टर मार्केट है because इसमें रिकॉर्डिंग चलता रहता है फ्रंट एंड रियर दोनों, डैश कैम पूरा सिल्वर बॉक्स चेंज हुआ है।
है। अच्छा अच्छा, डैश कैम के। अच्छा।
So this is one again one of the good point from Tata service कि मैं ये लेकर के गया था इशू, तो उनको बताया तो उन्होंने कहा नहीं यार कि ठीक है विद इन वारंटी था, होने वाला था दो साल इसको उस टाइम पे, एक हल्की सी ना सेंटर में लाइनिंग आ गई थी।
अच्छा।
हाँ, तो उन्होंने उसको दिया, रिकॉर्डिंग किया, आगे भेजा और विद इन अ वीक मेरे पास दोबारा कॉल आ गया कि सर आप इसको आगे चेंज करवा लीजिए।
तो यहाँ पे हमारी ड्राइविंग एक्सपीरियंस फिनिश होता है और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा इस कार को ड्राइव करके स्पेशली बहुत ही स्मूथ इंजन है रिफाइंड इंजन है और पावर में किसी तरह की भी कोई कमी नहीं है। इट्स हार्ड टू डिफ्रेंशिएट कि कौन सी 170 वाली है, कौन सी 140 वाली है। दूसरी सबसे अच्छी चीज़ है कि बहुत अच्छे से मेंटेन्ड है, चाहे वो इंटीरियर हो, चाहे वो एक्सटीरियर हो। दूसरा किसी तरह का भी कोई इशू अगर आया है यहाँ पे गुरदीप जी को या कोई भी टाटा ओनर जो अभी तक हम लोग जितने भी लोगों से बात की है, सबका यही कहना है कि प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया जाता है। कोई पार्ट रिप्लेसमेंट है तो वो भी फ्री ऑफ़ कॉस्ट रिप्लेस किया जाता है। टाटा की सर्विस काफ़ी अच्छी इंप्रूव हो रही है। There is always a scope for improvement लेकिन स्टिल फार बेटर देन अगर हम जो एक एक जो स्टीरियोटाइप माइंड में चलता आ रहा है कि भाई माइंडसेट लोगों का बना हुआ था
माइंडसेट बना हुआ था कि नहीं यार टाटा है, अब रोग है, सर्विस है, ये वो तो वो मैं नहीं समझता इवन क्योंकि मेरा फ़र्स्ट बुकिंग एक्सपीरियंस से लेकर के सेल्स एक्सपीरियंस, डिलीवरी एक्सपीरियंस से लेकर के इवन अभी आज भी अगर मैं उधर से निकलता हूँ शोरूम से और उनको पता है कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ तो they invite me for a coffee.
अब तक का। अच्छा अब इसको लास्ट में कंक्लूड करते हैं सर आप अब जैसे हैरियर होगी सफारी होगी हैवी हैवी कार्स है these are actually heavy car जो प्रॉपर एसयूवी में काउंट होती हैं।
Thank you. Ji जी।
तो आप लोगों को सजेस्ट करेंगे कि टाटा की तरफ़ जाना चाहिए? हाँ।
बट uh, देखो सर पॉइंट ये है ना कि मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा कि जिसको जाना है वो टेस्ट ड्राइव करे।
हम्म।
सिर्फ मेरे आपके कहने से ना जाए, टेस्ट ड्राइव करे, उसको फील आएगी।
कहने से नहीं।
देखिए इसका अपना एक रीज़न ये है क्योंकि मैं पहले और भी गाड़ियाँ मैंने देखी थी। ऑब्वियसली जब मैं कोई गाड़ी लेने जा रहा हूँ मैं गाड़ी सोच के उठा करके नहीं ले आऊँगा। रिव्यूज़ हेल्प करते हैं बट जब खुद टेस्ट ड्राइव करते हैं तो समझ में आता है उस गाड़ी का।
बिल्कुल।
मैंने इसके कंपैरिजन में हेक्टर भी ड्राइव करी, मैंने इसके कंपैरिजन में कंपास भी ड्राइव करी, कंपास की भी ड्राइव मुझे बहुत अच्छी लगी।
जब आपने ली थी तब एक्सयूवी सेवन हंड्रेड तो नहीं आई थी।
तब X U V seven double नहीं आई थी, फाइव डबल ओ थी, फाइव डबल ओ का मैंने ट्रायल किया, राइट।
फाइव डबल उसका भी अपना एक वो था।
क्रेटा मैंने चलाई, सब कुछ करा, बट मुझे ना मतलब जो मुझे इसमें अंदर एक एयरी फील आता है ना, एक जो बल्कि फील आता है, और प्लस जो इसका लैंड रोवर का जे एल आर का जो प्लेटफॉर्म डी एट दिया हुआ है वो आपको इतना स्टेबल रखता है रोड के ऊपर में।
हाँ तो एक और चीज़ मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा टायर्स भी आपके चेंज है सर। इसका कोई स्पेसिफिक रीजन आप
जी। ये सर लास्ट ईयर हमने चेंज करवाया था, ऑल टेरेन में इसको कन्वर्ट करवाया था when we were planning for the Spiti Spiti ride.
हम्म।
और एक्चुअली वहाँ पे आपको पता है कि वो almost no road kind of thing है।
हम्म प्रोफ़ाइल चेंज है या प्रोफ़ाइल सेम है?
आपको प्रोफाइल सेम है, प्रोफाइल में कुछ फ़र्क नहीं किया है इसका, वही two thirty five sixty five R seventeen आता है, सिर्फ इसको ऑल टेरेन करवा दिया।
अच्छा। बस आपने ऑल टेरेन करवा दिया।
प्रोफाइल में मैं नहीं छेड़ना चाह रहा था कि उस प्रोफाइल से फिर कई मैकेनिकल इश्यूज आने के चांसेस हो जाते हैं।
हाँ वो रहते हैं। दूसरा फिर माइलेज वगैरह पे इशू
वो मैं रिकमेंड भी नहीं करूँगा कि कई लोग इसको टू फिफ्टी फाइव या टू सिक्सटी फाइव कर देते हैं, बट I never recommend कि आप उसको प्रोफाइल को छेड़ें। सेम साइज़ में अगर आपको ऑल टेरेन की ज़रूरत है तो लगवाएं, नहीं तो कोई इशू नहीं।
स्टिल ये काफ़ी लुक को जो है एनहेंस कर रहे हैं। आपकी प्रोफ़ाइल सेम है?
मेरे हिसाब से आना यही चाहिए, ऐसा ही आना चाहिए विद दिस मस्कुलर व्हीकल।
ऐसे ही आना चाहिए।
वो हाईवे टेरेन दे देती है गाड़ी कंपनी गाड़ी में, but highway terrain I don't think जब कोई एसयूवी लेगा तो सिर्फ हाईवे के लिए।
अब जैसे थार में भी आते हैं two two fifty two forty five आते हैं मेरे ख्याल से।
हाँ
तो वो भी एक अच्छी प्रोफ़ाइल के साथ आते हैं।
वो भी अच्छे प्रोफाइल के साथ आते हैं।
हाँ तो उस तरह उस तरह के टायर से वैसे कंपनी फिटेड आने चाहिए।
एग्जैक्टली वो कंपनी सोचे नहीं फोर बाई फोर नहीं है तो ये क्यों दे, बट जब फोर बाई फोर नहीं तो उसकी कमी ये पूरे करते हैं।
सर एक क्वेश्चन और रह गया कि अब जैसे आपने फोर बाय फोर बोला अब स्पीति जैसे एरिया में स्पेशली लद्दाख को तो अब लोगों ने वो जा जाके प्लेन कर दिया है प्लेन टर्फ हो गया वहाँ पे।
अब तो वो हाँ, वो प्लेन ही हो गया वो ऑलमोस्ट, राइट।
अब स्पीति अभी भी राइट now ऐसे टर्फ्स है जो प्रॉपर ऑफ़ रोडिंग माने जाते हैं।
बहुत बहुत डिफ़िकल्ट है सर।
हाँ।
वहाँ पे आप ये मान के चलिए पंद्रह से बीस, पंद्रह से बीस आपके पास ऐसे वाटर क्रॉसिंग्स हैं बीच में कि जो इतने स्टीप हैं, पानी आ रहा है ऊपर से बहता हुआ आपके पास में एंड बड़े बड़े पत्थर हैं सारे over road there is no road बस वही है उसका स्नो पे मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा, चाहे फोर बाय फोर हो we have seen so many four by four even getting failed on snow drive बिना स्नो चेन के तो आप ना चलाओ।
स्नो चेन के आप कर ही नहीं सकते राइट
तो स्नो चेन के साथ तो फिर ये भी गाड़ी बहुत अच्छी चल रही है।
चल जाएगी।
करिए ऑलरेडी स्नो में।
इवन वहाँ पे लेकिन एमएलडी अगर रहे तो ज़्यादा बेटर है।
राइट
पर वो भी पर ठीक है TATA ने अभी तक तो इस बारे में सोचा नहीं है मे भी हो सकता है फ्यूचर आपको
सोचा नहीं इन फ्यूचर में भी।
तो लास्ट क्वेश्चन इसमें गुरदीप जी आप आउट ऑफ़ टेन आप अपनी कार को क्या रेट करेंगे?
सर मैं इसको रेट करूँगा अभी भी नाइन वाई नाइन because एक नंबर में फिर भी इसको अभी गुंजाइश का देता हूँ, क्योंकि जब मैंने लिया था इसमें जैसे मैंने बताया मेरे जो मेन पॉइंट था कि मुझे ऑटोमेटिक में भी ऑप्शन में चाहिए लेना था, इसका ऑटोमेटिक इज़ वंडरफुल जो अभी आ रहा है।
हम्म।
तो मैं इस पर्टिकुलर अभी के मॉडल की जो मेरा मॉडल है इसके हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ not from the one that is available today तो एक वो था उसके अंदर में मुझे छोटा सा एक जो मिसिंग पॉइंट था एंड ठीक है उस टाइम कंपनी नहीं दे रही थी तो। और दूसरा जो था कि ठीक है जब पावर उसके 170 तक आ सकती है तो 140 क्यों देना है?
हम्म।
ऑल तो मुझे डिफरेंस अभी भी नहीं फील हो रहा है उसका, पर जब है तो 170 170 तो लोगों को सोचना ही ना पड़े इस चीज़ के बारे में।
नहीं फील नहीं। होना चाहिए। हम्म। जो लोग माउंटेन टेरेन के लिए जाना चाहते हैं अपनी कार्स को लेके क्या तैयारी करनी चाहिए क्या चीज़ों पे है जो ध्यान देना चाहिए क्या ज़रूरी है?
सर देखो सबसे पहले सबसे पहले कभी भी आप ऐसे ड्राइव का अगर प्लान कर रहे हो तो गाड़ी को पहले आप थॉरली चेक कराओ, भले ही आपने सर्विस गाड़ी के दो महीने पहले कराई हो, क्योंकि गाड़ी को आप एक बार थॉरली चेक करो, सर्विस सेंटर ले जाओ, टेल देम कि मेरे को ऐसे ऐसे लोकेशन पे जाना है।
तो प्रिपरेशन के लिए क्या पॉइंट ऑफ़ व्यू है? ठीक है।
अगर आपके बहुत ही ज़्यादा हाई ऑल्टीट्यूड पे जा रहे हो where your oxygen levels can be low, तो जब आपके लिए प्रॉब्लम होगी तो गाड़ी के लिए भी हो सकती है, बिकॉज़ उसको भी एयर इनटेक चाहिए to burn the fuel and for the combustion purpose.
हम्म।
अगर उसको भी ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिलेगा गाड़ी भी बैठ जाएगी।
चोक हो जाएगी।
तो आपके एयर फिल्टर्स वगैरह आप दो महीने के अंदर में पता नहीं आप कहाँ क्या होकर के आए हो तो फिल्टर्स चोक ना हो ऑलरेडी, तो दे विल क्लीन इट. तो आप पहले तो आप गाड़ी का अपना और बाकी जो भी आपका हवा, tyres, just even be sure कि आपके टायर्स में पंचर्स ना हो ज़्यादा, एक या दो से अगर आपके पंचर है तो बेटर इज़ कि आप अपना टायर्स को चेंज करवा लें, या फिर अपना जो स्पेयर है उसको पहले मेंटेन करके चलें कि कभी ज़रूरत पड़े तो आप उसको, ऐसा नहीं कि क्योंकि जैसे लगा हुआ और कभी हवा ही नहीं चेक कराया उसमें और जब ज़रूरत पड़ी तो वो भी बंद और ये, तो ये मेन चीज़ हो गया।
उसको यूज़ कर रहे हैं।
प्लस आपका बैकपैक में आपको पता है ऑक्सीजन कैंस हो गए फॉर दी हाई ऑल्टीट्यूड्स, और पर्टिकुलर आप डॉक्टर से भी एडवाइस, कैंपिंग के लिए हो गया, डॉक्टर से एडवाइस करके स्पेसिफिक मेडिसिन रखें।
कैंपिंग वगैरह के लिए सब
डायमॉक्स टाइप होती हैं जो आपको हाई अल्टीट्यूड पे जब आप जाते हो आप ऑक्सीजन लेवल लो हो जाता है तो वो मेंटेन करने में आपको हेल्प करते हैं।
ऑक्सीजन लेवल लो हो जाता है। हम्म।
एक पर्टिकुलर एक्मेटाइजेशन का आपको टाइम चाहिए एंड यू आर देयर, आप थोड़ा सा वहाँ कंटेन हो, रुको, भागते मत जाओ। Don't make it a target कि आप यहाँ दिल्ली से चले और आपको सीधा मनाली जाकर के रुकना है या मनाली से ऊपर स्पीति जाकर रुकना है। Never make it a target.
Regular breaks लेते रहो।
ब्रेक्स लेकर के चलो, 500 किलोमीटर 400 किलोमीटर का आप प्लेन पे ले लो, उसके बाद आप 150-200 किलोमीटर का ऊंचाई पे चढ़ के ब्रेक ले लो। द रीज़न भी बिकॉज आपको बॉडी भी आप सेटल हो जाएगी और गाड़ी को भी टाइम चाहिए होगा। उसके बाद आपको गाड़ी का भी परफॉर्मेंस, गाड़ी को आप एज अ ह्यूमन समझो, अगर आप एज अ ह्यूमन समझोगे, एज अ फ्रेंड समझोगे, आपको ना गाड़ी प्रॉब्लम देगी ना आपको प्रॉब्लम।
तो थैंक यू गुरदीप जी थे हमारे साथ बात करने के लिए, आपके जो इंपॉर्टेंट फीडबैक्स है, रिव्यूज़ है, उसको शेयर करने के लिए।
Thank you sir.
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर आप भी हमारे चैनल पे अपनी कार का ओनरशिप रिव्यू करना चाहते हैं तो नीचे दी ईमेल आईडी पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं या गूगल फॉर्म जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है उसे भर सकते हैं, जैसे कि गुरदीप जी ने हमें कांटेक्ट किया। मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.